हैं आप सब? मुझे उम्मीद है आप सब लोग काफ़ी अच्छे होंगे। आपका स्वागत है मेरे चैनल Sumit Stock Magic में। तो आज हम लोग जानेंगे इस वीडियो के अंदर Closing basis stoploss क्या है, क्या होता है, कैसे आप लोगों को ये पुट करना है। मैं आपको इस वीडियो में पूरे अपने एग्जाम्पल के साथ बेस्ट जितना होगा उतने बेस्ट से समझाऊंगा। तो सबसे पहले तो आप लोग सीधा सा देखो, दो चीज़ समझ लो कि जो stop loss, stop loss के बेसिस होते हैं वो दो होते हैं। पहला trading basis stop loss, second closing basis stop loss. अब इन दोनों में डिफरेंस क्या है, ठीक है, सबसे पहला क्वेश्चन यही उठता है। और आप लोगों को पता होगा stop loss kya hota hai. Stop loss market के अंदर यूज़ करा जाता है जिससे कि हम लोग अपने लॉस को मिनिमाइज़ कर सकें, कम कर सकें, या फिर सेकंड कि हम उस ट्रेड में हैं और हमें लगता है कि वो ट्रेड हमारे अकॉर्डिंग वर्क नहीं कर रही और जिससे कि हमें ज़्यादा लॉस ना हो, तो हम उस ट्रेड के अंदर अपना एक stop loss सेट करते हैं। तो तीसरा एक केस क्या आता है, काफ़ी सारे ट्रेडर्स stop loss नहीं लगाते बट वो अपने दिमाग के अंदर एक माइंड के अंदर सेट करके रखते हैं, तो इस केस में वो लोग ठीक हैं। बट चौथे केस में क्या होता है, एक स्मार्ट बनने की लोग कोशिश करते हैं, मार्केट के अंदर stop loss नाम की चीज़ को लगाते ही नहीं है ना वो फॉलो करते, यानी कि प्रॉफिट बड़ा होता है तो वो उसे लेते नहीं है, छोटे प्रॉफिट में निकल जाते हैं, बट stop loss को वो लगाते नहीं और लॉस होता है उसे होते रहने देते हैं। तो आप भी कमेंट सेक्शन में बताना किस किस के साथ ये होता है। तो चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। तो सबसे पहले आप लोग इतना जान लो, जो Trading basis stop loss होता है ना वो क्या होता है। मान के चलो आप इंट्राडे पोजीशन ले रहे हो, तो इंट्राडे के अंदर आपके अकॉर्डिंग किसी स्टॉक का जो stop loss, आपने कोई शेयर आठ सौ रुपये पे बाय करा, अब आपके अकॉर्डिंग उसका stop loss बन रहा है सात सौ नब्बे का, तो आप क्या करोगे ट्रेडिंग बेसिस के अंदर अगर वो आठ सौ नब्बे को टच कर देगा तो आप लोग यहाँ पर अपना लॉस बुक करके निकल जाओगे, ठीक है। तो यहाँ पर हो गया Trading basis stop loss. अब बात करते हैं हम लोग Closing basis stop loss क्या है। देखो Closing basis stoploss ना दो स्ट्रेटेजी के साथ वर्क करता है, वो आपको सेट करना है अपने अकॉर्डिंग कि आपको कैसे अच्छा लगता है, ठीक है। Closing basis stoploss का आप सीधा सा नाम से मतलब जान चुके होंगे, क्लोजिंग बेसिस मतलब जो या फिर तो क्लोजिंग के पास होकर क्लोज हो हमारा स्टॉक हमारे लेवल के अकॉर्डिंग नीचे stop loss के, या फिर आप नेक्स्ट डे मॉर्निंग में ही उसे वहां पर देख के कि कहीं उसकी वो फेक ट्रैप तो नहीं आ, फेक ट्रैप तो उसने आप लोगों के साथ नहीं करा, तो आप क्या करोगे नेक्स्ट डे भी उसे देखोगे पाँच दस मिनट, उसके बाद आप उसमें से एग्जिट कर लोगे। तो देखो क्लोजिंग बेसिस का सीधा सा मतलब आप लोग ये समझ लीजिए, जब आपने कोई स्टॉक लिया, अब जैसे एग्जाम्पल के लिए आप लोग देख सकते हैं एमआरएफ का स्टॉक मैंने सेलेक्ट करा है, तो अभी मैंने इसका क्या करा है, टू आवर की कैंडल लगाई है। देखो हर किसी ट्रेडर बाई ट्रेडर ये अलग होता है, जैसे मैं टू आवर या वन आवर पे ज़्यादा मुझे अच्छा लगता है कंफर्टेबल, हो सकता है किसी ट्रेडर को तीस मिनट का अच्छा लगे, हो सकता है किसी ट्रेडर को वन वीक का लगे। तो आप समझना, और वीडियो अगर आपको एक बार में समझनी है तो इसे दोबारा भी देखना, क्योंकि आपके इससे काफ़ी हद तक डाउट्स भी क्लियर होने वाले हैं। तो आप क्लोजिंग बेसिस का stop loss मान सकते हो कि काफ़ी सारे ट्रेडर्स क्या होते हैं जो इन्वेस्टर्स होते हैं वो लॉन्ग टर्म के लिए Closing basis stoploss को ही ज़्यादा इंपॉर्टेंस देते हैं, ठीक है। तो उस केस में क्या करना है, जैसे एमआरएफ का हमें शेयर पता पड़ रहा है कि सेवेंटी सिक्स थाउजेंड से पहले 78,000 के आसपास आया था, फिर उसके बाद दोबारा से 82,000 हो गया। तो हमें ये इस चीज़ से पता चल रहा है इसका जो ट्रेंड है वो है अपसाइड, ठीक है। तो इस केस में जो भी एक इन्वेस्टर होगा उसका stop loss होगा यहाँ पर अराउंड 79800 के आसपास का क्लोजिंग बेसिस के अंदर। यानी कि अगर वो ट्रेडिंग बेस में एक दिन गिर भी जाएगा ना एमआरएफ का स्टॉक, तो वो इसे अगर वो यहाँ तक भी आ जाएगा 7-8,000 तक भी, तो वो ट्रेडर इसमें से पर्सनली एग्जिट नहीं करेगा, क्योंकि वो वेट करेगा क्लोजिंग बेस पर, यानी कि अराउंड 328 और 329 तक वो वेट करेगा कि ये स्टॉक उससे ऊपर ही क्लोज करे। क्योंकि आपने काफ़ी सारे केस में देखा होगा जो मार्केट में है ना ऑपरेटर, वो क्या करता है पहले stop loss को हंटिंग कर देगा फास्ट, उसके बाद आपके स्टॉक को दोबारा से ऊपर ले आएगा। तो ऐसे में आपका क्लोजिंग बेसिस stop loss भी गया और आपका अच्छा खासा लॉस भी बढ़ जाएगा। तो काफ़ी टाइप के ट्रेडर होते हैं, आप डिसाइड करो। पर्सनली काफ़ी सारे लोग मैं आपको रिकमेंड करूंगा मॉर्निंग सुबह वाला यूज़ करते हैं। मान के चलो उसने अगर क्लोजिंग भी दे दी ना 80,000 के नीचे, तो वो मॉर्निंग का वेट करेगा, उसके थोड़ी देर उसे देखेगा 5-10 मिनट की वो ऊपर जा रहा है नहीं जा रहा। अगर वो 80,000 को तोड़कर ऊपर निकल गया तो इसका मतलब कहीं ना कहीं एक ये फेक stop loss खाने आया था। तो stop loss आप अगर क्लोजिंग बेस पे सेट करते हो तो कोशिश करो अगर 328 तक अगर आप लोग सेफ, सेफ हो तो 328 या 329 तक उसमें से एग्जिट कर लो। अगर 5-10 मिनट के कैंडल में आपका ये स्टॉक एमआरएफ 80,000 के नीचे सस्टेन कर गया, 15 मिनट मान लो आप हार्डली इतना अगर कर रहा है 328, 329 से पहले या 3 बजे के बाद, तो आप उसमें से बेटर है एग्जिट हो जाओ सेफ ट्रेडर। क्योंकि जो काफ़ी स्मार्ट लोग होते हैं वो वेट करते हैं अगले दिन मॉर्निंग की स्टार्ट होने पर, क्योंकि क्लोजिंग तो उसने 80,000 के अराउंड दे दी, बट वो stop loss hunting जानबूझ के भी करता है। अब आप इसका एग्जांपल देखो, मैं आपको एक और एग्जांपल समझाता हूँ। अभी एमआरएफ का जो शेयर चल रहा है अराउंड चल रहा है, मान के चलो आप 81,800, ठीक है। तो इसकी जो वन डे की एक कैंडल अगर आप लोग देखोगे 2 आवर के अकॉर्डिंग 21 डेट की, तो इसकी अराउंड कैंडल है ये 81,000 के आसपास। तो अब इसमें जो एक stop loss है, अगर आप लोग इंट्राडे करोगे तो आप इसमें I think ज़्यादा से ज़्यादा इतना stop loss लोगे 81300 का, 500-400 पॉइंट का, इतने बड़े शेयर के अंदर। तो ट्रेडिंग बेसिस में क्या होगा, अगर आपका वो एक बार भी टच हो गया ना तो आप एग्जिट हो जाओगे, आपका खेल खत्म, वहाँ stop loss खत्म, पैसा खत्म, एक तरह से लॉस ही हो गया ना। अब क्लोजिंग बेस के अंदर आप लोग क्या सोचोगे भाई, जब तक आपका स्टॉक अभी 81,800 चल रहा है, 81,000 के नीचे क्लोजिंग बेस पर ना दे, मतलब कि आधे घंटे या 15 मिनट सस्टेन ना करे 3 बजे के बाद, अगर वहाँ मतलब 3 बजे के बाद या पहले भी अगर वो इसके नीचे निकल जाता है और इसके नीचे निकल कर सस्टेन कर रहा है थोड़ी देर, तो बेटर होगा आप वहाँ क्लोजिंग बेसिस stop loss को अपना हिट होने दें, क्योंकि अगर आप ऐसे नहीं करोगे तो आपको एक नीचे सडनली फॉल आता हुआ भी दिख सकता है अगर वो सस्टेन कर गया। तो मैं आप लोगों से ये बोलूँगा क्लोजिंग बेसिस ज़्यादातर ट्रेडर जो दो चीज़ फॉलो करते हैं वो करते हैं वो 3:15 के बाद ही अपनी पोजीशन देखकर, देखो इतना हर कोई जानता है टेक्निकल पढ़ना, आप लोग भी समझते हो कि अगर 81,000 के नीचे काफ़ी देर बीत गया, मतलब आधे घंटा एक घंटा आपका स्टॉक, तो आपका वहाँ ट्रेडिंग stop loss जो है ना वो क्लोजिंग बेस वाला वो आपका हिट हो गया, तो आप बेटर है आप वहाँ से एग्जिट कर लो। बट कभी-कभी मैंने जैसा बताया कुछ लोग स्मार्ट होते हैं तो वो वेट करेंगे क्लोजिंग बेस का नेक्स्ट डे मॉर्निंग का। अगर उसने 81,000 के नीचे क्लोजिंग तो दे दी, बट वो वेट करेगा अगले दिन मॉर्निंग के मार्केट ओपन में, क्या वो इस चीज़ को सस्टेन करेगा, मतलब 15 मिनट इसके नीचे यहाँ पर टिकेगा या फिर ऊपर निकल जाएगा। तो ऐसे केस में आप उससे सेफ भी थोड़ा सा बच सकते हो। बाकी आप लोग देख सकते हो अगर डे ट्रेडर एक करेगा तो इंटरडे वाला यहाँ पर अपना stop loss अगर इसे यहाँ बाय करेगा अराउंड, तो अपना stop loss रखेगा अराउंड एट टू के आसपास, ठीक है। अगर उसने मान के चलो यहाँ पर अपनी बाइंग बनाई किसी ट्रेडर ने, तो वो इंटरडे के अंदर अपना stop loss रखेगा यहाँ पर 8099 के आसपास। तो ये हो गया उसका ट्रेडिंग बेसिस stop loss. और अब बात करते हैं फिर से अगेन क्लोजिंग बेसिस का। तो क्लोजिंग बेस के अंदर अभी स्टॉक इतना चल रहा है तो वेट करेगा 81,000 के नीचे आधे घंटे सस्टेन करे या 15 मिनट। हर किसी का अपना कैंडल स्टिक देखने का अलग होता है, हर ट्रेडर बाई ट्रेडर। तो आप लोग समझ सकते हो क्लोजिंग बेस पे जो कुछ सेफ होते हैं वो 3:30 से पहले ही एग्जिट होकर निकल जाते हैं, 328, 329, बट वो ऐसे सेट नहीं करते जैसे डे ट्रेडर सेट करता है। तो ये थे कुछ हमारे stop loss के रूल, आपको इन्हें फॉलो करने चाहिए, क्योंकि देखो stop loss क्लोजिंग बेस का ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखता है जो इन्वेस्टर्स होते हैं। बट सेफ ट्रेडर क्या करते हैं, वो डे ट्रेडर की तरह ही इंट्राडे करके निकल जाते हैं। But personally closing basis stop loss ही ज़्यादा अच्छा होता है। सेफ तो इसलिए बोल सकते हो कि आपको वहाँ पर stop loss नहीं देना पड़ेगा और आप थोड़ी सी मार्केट की समझ रखते हो तो आप वहाँ पर अपना लॉस भी बचा लोगे। तो मुझे उम्मीद है आपको वीडियो काफ़ी पसंद आई होगी। तो अब तक अगर आप लोगों ने हमारे TELEGRAM चैनल ज्वाइन नहीं कराना तो आप एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी को भी कर रहे हो मिस। तो इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, या आप लोग टेलीग्राम पे Sumit Stock Magic को सर्च करके भी ज्वाइन कर सकते हैं। मैं आपको ओपन चैलेंज दे रहा हूँ, आपको 1 से 2 दिन के अंदर 5 से 10% मैं आपको रिटर्न दिला दूंगा स्विंग ट्रेडिंग के अंदर। तो मुझे उम्मीद है आपको ये वीडियो अगर पसंद आई होगा। अगर वीडियो आपको पसंद है वीडियो को लाइक करना, चैनल पर पहली बार सब्सक्राइब करके जरूर जाना। Thank you, जय हिंद।